दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के पंचांग की। आज दिनांक है 28 अक्टूबर सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। आश्विन मास है, शुक्ल पक्ष है, शरद ऋतु है, तिथि पूर्णिमा है और आज का वार है शनिवार। आज शरद पूर्णिमा है, जिसे कोजागरी पूर्णिमा भी कहते हैं। आज के नक्षत्र की बात करें तो अश्विनी नक्षत्र पूरे दिन और पूरे रात्रि रहेगा। योग वज्र है और योग की दृष्टि से आज का ये दिन लौकिक कार्यों के लिए शुभ नहीं है। करण विष्टि है, दोपहर बाद तीन बज के पांच मिनट तक, आगे भव करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह छह बज के तैंतीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम पांच बज के सैंतालीस मिनट का है। आज का राहु काल सुबह नौ से साढ़े दस बजे के बीच रहेगा, इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा। इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज ग्यारह बज के अड़तालीस मिनट से दोपहर बारह बज के बत्तीस मिनट तक है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, हालांकि चारों दुष्ट मुहूर्त सुबह बहुत जल्दी निकल जाएंगे, फिर भी रोजाना इनका ध्यान रखें और सूझबूझ से इन्हें टाल दें। आज के दुष्ट मुहूर्त थे सुबह छह बज के तैंतीस मिनट, सुबह सात बज के अट्ठारह मिनट, सात बज के उन्नीस मिनट और आठ बज के तीन मिनट। आज का दिशाशूल दर्शकों पूर्व दिशा में है, तो पहली कोशिश तो यही करें कि पूर्व दिशा की यात्रा को टाल दें, लेकिन जाना अनिवार्य है, जरूरी जाना है, तो क्या करना है कि इसका परिहार करें। परिहार इस प्रकार है कि पूर्व की ओर मुख करें, थोड़ा सा अदरक या उड़द के दाने खाकर पहले पांच कदम पीछे चलें और जब ये प्रक्रिया आप करें तो अपने हृदय में अपने इष्ट या भगवान श्री राम का ध्यान करें और फिर इस दिशा की यात्रा करें। ऐसा करेंगे यात्रा बहुत अच्छी रहेगी, दिशा शूल नहीं लगेगा और कार्य सिद्ध होंगे। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह आठ से नौ बजे तक, फिर दोपहर बारह बज के पंद्रह मिनट से दोपहर बाद चार बज के बीस मिनट तक। ये दोनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ है, योग कारक है, तो कुछ अच्छे काम करने हो इन्हीं समय में कीजिएगा ताकि सफलता के चांसेस ज्यादा मिले। आज की चंद्र राशि दर्शकों मेष है। चंद्रमा मेष राशि से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि वाले जो सरकारी नौकरी कर रहे हैं उन लोगों के लिए बहुत ही अच्छा दिन है, कुछ नया करने का मौका आपको मिल सकता है। ऐसे ही वृष राशि वाले अनावश्यक खर्चे का दिन है आपके लिए और मानसिक अवसाद भी हो सकता है, लेकिन मित्रों का आपको भरपूर साथ समर्थन मिलेगा। और मिथुन राशि वाले दिन भर आलस्य आपको छाया रहेगा, आज काफी ज्यादा लो फील करेंगे, लेकिन दोपहर के बाद में चीजें ठीक होने लगेंगी। आज आपकी मनोकामना पूर्ति के आसार भी बन रहे हैं। और कर्क राशि वाले ऑफिस का काम ज्यादा रहेगा, लेकिन आप अपनी निजी परेशानियों को लेकर टेंशन में रहेंगे, जिससे ये दोनों चीजें आपस में मिक्सअप होंगी। सिंह राशि वाले आप मेहनत बहुत ज्यादा करेंगे आज, लेकिन उसके अनुसार उसके अनुरूप उतना फल आपको नहीं मिलेगा। राजनीति के क्षेत्र में जो कार्यरत लोग हैं उनको संभल कर बोलना चाहिए आज, नहीं तो कोई समस्या हो सकती है। ऐसे ही कन्या राशि के जो अविवाहित लोग हैं उनके लिए कहीं से कुछ अच्छा रिश्ता आ सकता है, लेकिन स्वास्थ्य समस्याएं भी परेशान करेंगी, थोड़ा ध्यान रखें। परिवार में खुशी का माहौल वातावरण बना रहेगा। तुला राशि वाले प्रेम संबंध मधुर रहेंगे, आप कहीं बाहर घूमने जाने का प्लान भी कर सकते हैं।
पार्टनरशिप के जो कार्य हैं उनमें भी आपको सफलता मिलती हुई दिख रही है। वृश्चिक राशि वाले ननिहाल पक्ष से विवाद संभव है, तो इसे टालने की कोशिश करें। शत्रु बाधा से परेशानी बढ़ेगी और ऑफिस की राजनीति से दूर रहने का आपको प्रयास करना चाहिए। वहीं धनु राशि के जो व्यापारी हैं उनके लिए आज का दिन शुभ संकेत लेकर आया है। उनकी कोई अच्छी डील, बड़ा कोई बिजनेस डील उनकी कुछ हो सकती है। ऐसे में अगर कोई भी सामने से अपॉर्चुनिटी आ रही है, कोई डील आ रही है, तो उस पर पैनी नजर रखें, उसका पूरा पूरा लाभ उठाएं। मकर राशि वाले मानसिक रूप से कोई तनाव आपको घेरे रखेगा और उसकी चिंता आपको पूरे दिन रहेगी। आज आगे से आगे आपको सुविधाएं भी मिलेंगी, यानी एक तरफ आपको चिंता रहेगी, एक तरफ सुविधाएं मिलती रहेंगी। कुंभ राशि वाले घर में किसी बात को लेकर सुंदर माहौल बनेगा और कॉन्फिडेंस आज आपका बहुत अच्छा बिल्डअप रहेगा और आपके स्किल्स में, योग्यता में एक विस्तार निश्चित रूप से होगा। मीन राशि वाले परिवार का वातावरण आध्यात्मिक रहेगा और घर में कोई पूजा पाठ, कोई अनुष्ठान भी हो सकता है या इसकी कोई प्लानिंग हो सकती है। वाणी से लाभ होता हुआ दिख रहा है। आज आपकी प्रशंसा भी सब जगह होगी। दर्शकों, आप करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशिष्ट उपायों को जो आपको समस्याओं से बाहर ले आते हैं और जीवन में सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, आज की ज्ञान चर्चा में समझते हैं आज के विशिष्ट दिन को। आज कोजागरी पूर्णिमा का व्रत किया जाता है। सत्य पूर्णिमा व्रत भी इसे कहते हैं और कार्तिक स्नान आज के दिन से ही प्रारंभ हो रहे हैं। इस पूर्णिमा को शरद पूर्णिमा भी कहा जाता है। आज के दिन वैसे तो औषधि युक्त खीर बनाकर चंद्रमा के प्रकाश में रखा जाता है और उसे अमृत में बना दिया जाता है और फिर प्रसाद के रूप में सेवन किया जाता है। और माना जाता है कि चंद्रमा के प्रकाश में धागे को सुई में पिरोने से नेत्र ज्योति तेज होती है, सबल होते नेत्र। हालांकि आज ग्रहण होने से खीर रखना बिल्कुल भी ठीक नहीं रहेगा। आज की रात्रि माता लक्ष्मी का भजन करके अखंड दीपक जलाकर जागते रहने से भगवती की असीम कृपा मिलती है, लक्ष्मी प्राप्ति होती है, क्योंकि लक्ष्मी माता आज भ्रमण पे निकलती है और देखती है कि कौन-कौन जाग रहा है। आज ब्रह्म ऋषि वाल्मीकि जी की जयंती भी है, जिन्होंने राम जी का नाम जप जप के और अपने आप को एक ब्रह्म ऋषि बना लिया था और जिन्होंने रामायण की, यानी जो मूल संस्कृत रामायण है उसकी रचना की थी। आज चंद्र ग्रहण भी है जो रात्रि एक बजकर छह मिनट से शुरू होगा और रात्रि दो बज के बाईस मिनट पर समाप्त होगा। इसलिए इस बार चांदनी में यानी चंद्र की रोशनी में खीर नहीं रखनी चाहिए। आज शाम सात बजे से ही मंदिरों के कपाट बंद हो जाएंगे, जो अगले दिन सुबह पूजा के बाद में ही खुलेंगे। तो दर्शकों, आज की ज्ञान चर्चा में हमने समझा आज के दिन का महत्व और अब करते हैं बात उन विशिष्ट उपायों पर जिनसे आप समस्याओं से बाहर निकल आते हैं, जीवन को सफल और संतुलित बना लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिनका जन्मदिन है, आप सभी आज चींटियों के बिल के पास एक नारियल के गोले में, यानी सूखा जो गिट होता है, उसमें शक्कर यानी गुड़िया खांड और भुना हुआ आटा और तिल भरकर गाड़ के आए। साथ ही आज आप पांच प्रकार के कोई भी वृक्ष लगाएं और आज किया गया किष्किंधा कांड और सुंदर कांड का पाठ आपको आने वाले वर्ष में बहुत ही सुरक्षित, सफल, बहुत ही सुकून से रखेगा। ईश्वरीय कृपा आपको मिलती रहेगी, इसमें कोई संदेह नहीं।
ऐसे ही दर्शकों, बहुत बार यूं लगता है कि लगातार अच्छी मेहनत करके भी आपका व्यापार जो है वो ठप रहता है, आर्थिक स्थिति आपकी डामाडोल हो जाती है। ऐसी स्थिति अगर आपके साथ बनी हुई है तो उससे निकलने के लिए आज शाम 6 से 7 बजे के बीच में आप अपने ऑफिस, फैक्ट्री या गोदाम में थोड़ी सी राई, थोड़ी सी पीली सरसों, 7 पताशे, 2 जायफल और सिंदूर लगाए हुए वो जायफल होने चाहिए, और 2 लौंग, 2 इलायची, 2 साबुत कपूर की टिकिया लेकर इन सब चीज़ों को एक नारियल के साथ काले कपड़े में पोटली के रूप में बना लें और फिर अपनी लंबाई के बराबर 7 गुना, यानी अपनी लंबाई का 7 गुना का एक लाल रंग का धागा लेकर इस पोटली पर अच्छे से लपेट दें और इसे अपनी पूरी ऑफिस में, फैक्ट्री, गोदाम जो कुछ आपका है उसमें इस पोटली को ओम भैरवाय नमः, ओम भैरवाय नमः का मानसिक जप करते हुए इसको घुमा के लेकर आएं और फिर इस पोटली को कहीं सुनसान स्थान पर ले जाकर इसको रखें और कपूर का चूर्ण करके इसको अच्छे से पूरा, अच्छे से इसमें पूरा अच्छे इतना कपूर डालें कि पूरी जल जाए। और पूरी जब ये जल जाए तो उसके बाद में बिना पीछे मुड़े, बिना पीछे देखें, बिना किसी से बात किए आप अपने घर लौट आएं। छोटा सा काम है, लेकिन इस छोटे से काम से आपका व्यापार जो है निर्बाध रूप से चलने लगेगा। कोई भी जो समस्या थी वो समस्या का अंत होगा। आगे से आगे आपको उन्नति, प्रगति, आर्थिक रूप से एक सक्षमता मिलती रहेगी। ये उपाय करने के बाद नियमित 40 दिन तक अपने ऑफिस में, फैक्ट्री में या जहां भी आपने किया है वहां गंगाजल और गौमूत्र मिक्स करके उसके छींटे अवश्य आपको देने हैं। ऐसे दर्शकों यूं होता है कि घर में कमाई तो बहुत होती है किंतु पैसा टिकता नहीं है। जितना भी धन आए, चाहे 10,000 आए, चाहे 10 लाख आए, आते ही उसका खर्चा पहले से तैयार मिलता है। ऐसी स्थिति यदि आपके साथ भी बन रही हो तो कुछ छोटे छोटे उपाय आप आज के दिन से शुरू करें। एक तो जब भी आप आटा पिसवाने जाते हैं तो उससे पहले गेहूं में 11 पत्ते तुलसी के और 2 दाने केसर के डालकर उन्हें मिला लें और फिर इसको फिर पूरे गेहूं में अच्छे से मिलाकर और फिर ये पिसवाएं। ये प्रक्रिया या तो आप सोमवार को करें या फिर शनिवार को करें। इससे घर में धन की कमी कभी नहीं रहेगी। सामान्य सा दिखने वाला उपाय है, लेकिन जीवन भर आप करके देखिए, बहुत ही अच्छा रहेगा। ऐसे ही आज शरद पूर्णिमा के उत्तम पर्व पर दोपहर 1:30 से दो बज के बीस मिनट के बीच, यानी 1:30 से 2:20 के बीच में गूलर के वृक्ष की जड़ आप प्राप्त करें और अपने घर लेके आएं। फिर इसे धूप दीप करके और फिर इसको तिलक करके सामने रखें और ओम ह्रीम सूर्याय नमः, ओम ह्रीम सूर्याय नमः की 27 माला का जाप करें और फिर इसे अपने धन स्थान पर रख दें। इसे अगर आप धारण करना चाहते हैं, यानी गले में पहनना चाहते हैं, तो स्वर्ण के ताबीज में भर के धारण करें। जब तक ये ताबीज आपके पास रहेगा या ये आपके धन स्थान पर रहेंगी तब तक कभी भी आपको धन की कोई कमी नहीं आएगी। घर में संतान सुख उत्तम रहेगा, यश की प्राप्ति होती रहेगी, धन संपदा भरपूर होगी और सुख शांति और संतुष्टि घर में स्थायी रूप से बनी रहेगी। ये आज के दिन किए जाने वाला बहुत ही विशिष्ट उपाय है, तो इसे अवश्य कीजिए।
ऐसे यदि आज कोजागरी पर्व पर आप माता लक्ष्मी के 18 पुत्रों का पूजन पंचोपचार से कर लेते हैं तो आपके जीवन में अक्षय धन निश्चित रूप से आने लगता है। पूजन का जो समय है सर्वश्रेष्ठ वो रहेगा शाम पांच बज के चालीस मिनट से शाम छह बज के तीस मिनट। और इसमें करना यह है कि माता लक्ष्मी की पंचोपचार से पूजा करें, फिर एक कलश की स्थापना कर उसके साथ दीपक प्रज्वलित करें और माता लक्ष्मी के अतिरिक्त 18 गुलाब के फूल चावल की ढेरियों पर रखें, यानी चावल की 18 ढेरियां बनाएं, एक एक फूल उस पर स्थापित करें और प्रत्येक पुष्प के ऊपर पंचोपचार से पूजन करें। और फिर एक एक माला माता लक्ष्मी के प्रत्येक पुत्र के निमित्त करें। जो 18 मंत्र रहेंगे, जो एक एक माला आपको जपनी है वो इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा। ओम देव सखाय नमः, ओम चिकलिताय नमः, ओम आनंदाय नमः, ओम कर्दमाय नमः, ओम श्रीपदाय नमः, ओम जातवेदाय नमः, ओम अनुरागाय नमः, ओम संवादाय नमः, ओम विजयाय नमः, ओम वल्लभाय नमः, ओम मदाय नमः, ओम हर्षाय नमः, ओम बलाय नमः, ओम तेजसे नमः, ओम दमकाय नमः, ओम सलिलाय नमः, ओम गुग्गलाय नमः, ओम कुरुंटकाय नमः। इस प्रकार से पूजन करें और फिर आप देखें कि कैसे आपके जीवन में धन संपदा स्थायी हो जाती है। धन की कभी कोई कमी नहीं रहेगी, आगे से आगे आपकी आर्थिक स्थिति सुदृढ़ होती जाएगी। तो आज के शुभ दिन पे ये उपाय आप निश्चित रूप से करें और आर्थिक रूप से मजबूत बने। तो दर्शकों, ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपको समस्याओं से बाहर ला रहे हैं, मनोकामना पूरी कर रहे हैं, आर्थिक स्थिति को सुधार रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक ऋतु जी की। 2 अप्रैल 1990 का जन्म है, दोपहर एक बज के अट्ठारह मिनट, आगरा। प्रश्न है, विवाह योग कब है? देखिए ऋतु जी, आपका कर्क लग्न है, मिथुन राशि है, सप्तम भाव यानी विवाह भाव में शनि राहु मंगल की युति है। चूंकि एक बहुत ही अनिष्टकारी युति ग्रह युति हुआ करती है। शनि जहां विलंब दे रहे हैं, मंगल आपके होते होते रिश्ते तोड़वा देते हैं, वहीं राहु आपको जब सही रिश्ता कभी आ भी जाता है इन दोनों ग्रहों से बच के, शनि और मंगल से, तो राहु आपको भ्रमित करके और विलंब करवा देते हैं। अब ये तीनों ग्रह विवाह पश्चात भी आपको परेशान करेंगे। ऐसे में उचित ये है कि आप शनि राहु मंगल की शांति करवा लीजिए और चंद्रमा और गुरु के साथ साथ गुना जाप करवा के एक पुखराज पहन लीजिए। आपका जो विवाह है वो फरवरी से जून सन 2024 के बीच में हो जाएगा। आज की दूसरी पत्रिका हमारे पास आई है हमारे दर्शक राहुल दुबे जी की। 12 मार्च उन्नीस सौ बानवे का इनका जन्म है, दोपहर बाद तीन बज के इक्कीस मिनट, अलवर। प्रश्न है, व्यापार में सफलता कब तक? देखिए राहुल जी, आपका कर्क लग्न है, मिथुन राशि है। एक तो आंख मूंद कर किसी पर भी विश्वास मत किया करो आप, ये आपके व्यापार में सफल होने का एक मंत्र मानिए जो हम आपको दे रहे हैं। दूसरा, चंद्रमा और गुरु के साथ साथ गुना जाप करवाकर मोती गले में और हाथ में पुखराज पहन लीजिए। आपका सफल होने का जो समय है वो इसी 20 नवंबर से शुरू हो रहा है। नित्य आपको माता लक्ष्मी के मंत्र जाप और श्री सूक्त का पाठ और हवन निश्चित रूप से करना चाहिए ताकि आप आगे से आगे सफल हो।
तो दर्शकों, ये था आज का पंचांग, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए उपायों को सही विधि, सटीक समय, अटूट श्रद्धा के साथ करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने किया, इसे अपने जीवन में उतारेंगे। धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंदमय होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि जब आप हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।